क्या होगा अगर हम चीनी ना खाएं दोस्तों जैसा कि हम सब भी जानते हैं कि चीनी का ज्यादा सेवन स्वास्त के लिए बहुत ही ज्यादा खानिकारत हो सकता है अधिक चीनी का सेवन वजन को बढ़ाने में मददगार होता है बीमारियों के साथ साथ हमारे मूड को भी खराब बनाने का कारव होता है हमारे ब्रेन, स्किन यहां तक भी हर तक पर चीनी अपना बुरा प्रभाव डालता है दोस्तों आप सिर्फ एक सप्ता के लिए चीनी का सेवन बंद कर दें तो आपको इसके आश्चण जनक रूप से अच्छे परिनाम लेखने को ने लेंगे इस वीडियो में आज हम आपको बता रहे हैं कि अगर आप अपने आहार से चीनी को अलग कर दें तो आपको कैसा की होगा आपके स्वास्त पर इसका कितना अच्छा पसर पड़ेगा आप एक गंभीर लग से बाहर निकल सकते हैं कई रिसार्च में इस बात का खुलासा हो चुका है कि चीनी यानि कि शुगत की लग कोकीन से भी जादा खतरनास होती है दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि शोद के लिए लैब में चुगों को तब-तक कोकीन दिया गया जब तक की चुगों को कोकीन की आदत ना लग जाए और फिर उसके बाद जब उन्हें शुगर और कोकीन में से च्वाइस करमे को दिया गया तो 94 पीसदी चुहों ने शुगर को ने खाना जारा बसंद किया अब सोचिए कि चीनी की लग कितनी मुरी है आपकी breathing यानि की सांस पहले से जादा अच्छी हो जाएगी शुगर ना सिर्फ गम बिजीज और कैविटीज का कारक है बलकि शुगर बैक्टीरिया को भोजन प्रोवाइब करने का भी काम करता है जो आपके सांस की बद्वू को बढ़ाने का काम तो करता ही है साथ ही आपके दान को भी खराग कर मसूरों को कमजोर बनाता है तो क्यों ना आज से ही एक सप्ताह के लिए शुगर को बाई बाई करकर आजमालिया जाए त्रिजर देखकर आप हैरान हुए बिना नहीं रह पाएंगे आपका दिमाग बेहतर तरीके से काम करने लगेगा शुगर हमारे दिमाग पर भी अपना काफी बुरा प्रुभाव डालता है अगर आप किसी कॉम्पिशन की पैयारी कर रहे हैं तो बेहतर होगा कि शुगर से दूरी बना कर रखें वैसे भी दिमाग तो हर किसी को चाहिए तो अपने दिमाग को शार्ट बनाने के दिए शुगर को अलविदा तहरी चीए क्योंकि कम शुगर मतलब जादा नालाइज आपकी तवचा जवान लिहेगी The American Journal of Clinical Nutrition के एक रिसर्प से इस बात का खुलासा हो चुका है कि आपकी तवचा पर एकने जैसी समस्यानों का कारक है शुगर So, अपनी तवचा को खुबसूरत और जवान बनाए रखने के लिए शुगर से तवबा जरूरी है आपका हर्ट आपको धन्यवाल दहेगा जी हाँ दोस्तों अधिक शुगर का सेवन करने वाले व्यक्ति को हर्ट अटैक का खत्रा जादा रखता है अगर आप चीनी का सेवन नहीं करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर सामाने रहेगा हर्ट से जुरी बीमारियों से आप खुद को बचा कर रख पाएंगे आपका दे हमेशा जवान बनाड़ेगा बुरे कॉलेस्टरोल से निजात मिल जाएगा जादा शुगर का सेवन बैड कॉलेस्टरोल और ब्लड पैट्स को बढ़ाने का काम करता है जो आपके ब्लड बैसल्स को बंद करने का कारत भी हो सकता है या आपकी जंदगी के लिए एक बड़ा खत्रा साविक हो सकता है इसलिए हेल्दी लाइट चाहिए तो शुगर को कहिए अलविदा आपका मूर पहले से अच्छा रहने लगेगा शुगर छोड़ना आपके मूर के लिए गेम चेंजर का काम करेगा आप पहले से जादा प्रिटी और खुश रहने लगेगे शोड़ में इस बात का खुलासा हो चुका है कि जो बेक्ती शुगर का सेवन कम करते हैं बेट डिप्रेशन जैसी दिमारी के शिकार होने से बच जाते हैं आपको नीन अच्छी आने लगेगी आप पहले की अपेक्षा अधिक एनरजेटिक महसूस करेंगे नीन अच्छी आएगी और आपका मूद हमीशा तरो ताजा और फ्रेश बना रहेगा डिप्रेश का खत्रा कम हो जाएगा रत में ग्लुकोस का अधिक होना विश्की दरहतारी करता है और ये डिप्रेश के साथ साथ अंधियपन का भी कारत बन सकता है शुगर का सेवन बंद करना डिप्रेश के खत्रे से बचने के साथ साथ आँखों को भी स्वस्ट बनाए रखने वाला है कैंसर से बच्छे रहेंगे कोशिकाओं की अनियन प्रिक बढ़वोत्री की वज़े से कैंसर काफी तेजी से पैलता है इस बात की संख्या बढ़वोत्री को रोकने की खातिर इंसुलीन काफी बहत वपुर्ण हार्मोन होता है इसलिए वैग्यानिकों का मानना है कि इंसुलीन के अस्तर में इजासा कहीं न कहीं कैंसर का कारत बन सकता है इसलिए दोस्तों अगर आप चीनी से दूरी बनाए रखेंगे तो कैंसर जैसी खतरना और जान लेवा दुमारी से भी दूरी बनी रहेगी दोस्तों चीनी जिसे की आप मीठा जहर या फिर सफेज जहर के नाम से भी जानते होंगे जो जहर आपकी जिन्दगी में जहर बोलकर उसे दुख के अंधेरे गर्द में ध्रखेंगे का काम करता हो भला उससे दूरी क्यों न बना ली जाए झाल